एकदम ऑथेंटिक Kolkata Mutton Dum Biryani का रेसिपी शेयर करूँगी। ये जो बिरयानी का रेसिपी है ना, ये शादियों में या फिर बावर्ची बनाते हैं होटल्स में। नॉर्मल घर में बिरयानी का रेसिपी जो होता है वो थोड़ा अलग है। ये ऑथेंटिक कोलकाता रेस्टोरेंट स्टाइल आप बोल सकते हैं, बावर्ची स्टाइल बिरयानी है, एकदम Original Recipe है। बहुत सारे उसका ट्रिप्स और ट्रिक्स मैं बताई हूँ और इवेंचुअली स्टेप बाय स्टेप बताई हूँ। तो आशा करती हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। Su's Food Corner स्टाइल में Kolkata Mutton Dum Biryani. नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन दबाना मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो Kolkata Biryani का जो जान होता है वो होता है आलू। तो आलू मैं यहाँ पे लगभग साढ़े सात सौ ग्राम ली हूँ और बड़ा साइज़ अगर हो तो हाफ़ कर लीजिएगा, नहीं तो मीडियम से थोड़ा बड़ा आलू भी चलेगा। उसको ऐसे छील छील के पानी में डाल दी हूँ और ऐसे कांटे चम्मच से ऐसे प्रिक कर दूँगी ताकि सारे जूसेस अंदर अच्छे से आ जाए। तो ये है कोलकाता स्टाइल बिरयानी का स्पेशलिटी आलू। Mutton मैं यहाँ पे ली हूँ डेढ़ kg. थोड़ा बड़ा पीसेस कटवाया जाता है, मतलब इस स्टाइल बिरयानी के लिए, क्योंकि होटल और बावर्ची या फिर शादियों में बनता है तो इतना लार्ज अमाउंट में जब बनता है ना, थोड़ा पीसेस बड़ा रहे तो सर्व में आसानी होता है और बनने में भी आसानी होता है। तो थोड़ा सा बड़ा पीसेस है और नॉर्मली बिरयानी पीसेस है। उसके अलावा बासमती चावल मैं ली हूँ साढ़े सात सौ ग्राम। जब मैं ये बनाना शुरू करूँगी तभी मैंने इसको फुलाया है, एक डेढ़ घंटा ही चाहिए, ज़्यादा पहले से फुलाने की ज़रूरत नहीं है, बस धो लें और फिर फुला लें। मैं ये पाँच से छः आदमी के लिए बना रही हूँ तो उसके हिसाब से है। और एक टिपिकल बिरयानी मसाला बनाएंगे, Kolkata Biryani स्टाइल मसाला। आ, उसमें मैं यहाँ पे सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ी ली हूँ, Dried Rose Petals डेढ़ बड़ा चम्मच, Javitri या Mace ली हूँ एक बड़ा चम्मच, और Shah Gol Mirch या सफ़ेद गोल मिर्च जो होता है वो एक बड़ा चम्मच ली हूँ। ना हो तो आप बेशक रेगुलर वाला यूज़ करें, पर Original Recipe में आप ये यूज़ होता है। Dalchini ली हूँ दो इंच का और शाह जीरा ली हूँ डेढ़ बड़ा चम्मच, और हरी इलायची ली हूँ एक बड़ा चम्मच, एक पूरा फुल नटमेग या जायफल ली हूँ और आधी छोटे चम्मच मैं यहाँ पे लौंग ली हूँ। तो ये जो मसाला है ना, इसको अच्छे से बस तीस सेकंड के लिए भून ले लो फ्लेम पे और फिर इसको पीस ली हूँ। और इसका कलर देखिए, गुलाब की पंखुड़ियों की वजह से कितना प्यारा पिंकिश कलर आया है। तो मसाला रेडी हो गया। उसके अलावा मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के अनियन को इस तरह से पतला पतला काट के फ्राई कर ली हूँ और वही वाला तेल ली हूँ सौ ग्राम के आसपास, फ्राइड अनियन ऑयल ये हमको चाहिए। दही ली हूँ डेढ़ सौ ग्राम, इसको दो तीन पार्ट में हम लोग यूज़ करेंगे। और दूध ली हूँ पचास ग्राम, गुनगुना मिल्क ली हूँ। और चावल को पकाने के लिए कुछ खड़े गरम मसाले ली हूँ, शाहजीरा ले ली हूँ एक छोटी चम्मच, और कुछ गोल मिर्च रेगुलर वाला काला वाला गोल मिर्च, और हरी इलायची छः से सात, आधी छोटी चम्मच लौंग और आधा एक इंच का टुकड़ा Dalchini का और दो तेज पत्ते।
उसके अलावा मावा या खोआ ली हूँ मैं साठ ग्राम के आसपास। और कुछ स्ट्रैंड्स केसर के उसको दो बड़े चम्मच गुनगुना दूध में मिला दी हूँ और दो से तीन ड्रॉप सेफ्रन फ़ूड कलर मिला ली हूँ। तो ये हमको चाहिए। और एरोमेटिक्स है या ऐसा चीज़ है जिससे Kolkata Biryani में खुशबू आती है। पहला तो है बहुत ज़रूरी मीठा अत्तर, ये Kolkata Biryani का जान होता है, एसेंस होता है मीठा अत्तर। तीन से चार ड्रॉप्स ही चाहिए। आलू बुखारा या प्लम चार से पाँच इस तरह से मिलते हैं। इसको नीचे बेस में जब डालते हैं ना तो इसका बहुत अच्छा एक सौंधा खुशबू आता है। घी ले ली हूँ मैं पचास ग्राम। ये जो अमाउंट है ये इतना Mutton के लिए हमको चाहिए। गुलाब जल चार बड़े चम्मच और केवड़ा वाटर या केवड़ा जल एक बड़ा चम्मच। तो ये बेसिक्स एरोमेटिक्स है, इससे बहुत अच्छा खुशबू आता है। एक बड़ा साइज़ का प्याज उसको स्लाइस करती हूँ पतला पतला और डेढ़ बड़ा चम्मच ये तीखा वाला लाल मिर्च है, ढाई बड़े चम्मच लहसुन का पेस्ट और दो बड़े चम्मच अदरक का पेस्ट को पेस्ट बना के उसको उसमें 300 सौ एम एल के आसपास, मतलब एक बड़ा ग्लास पानी मिला के इस तरह से जूस बना के रखना है। इसको हम दो हिस्सों में यूज़ करेंगे। ये अदरक लहसुन का पानी या जूस आप जो बोले ये बन गया। और एक बड़ा नींबू लिए हैं, इसको भी दो पार्ट में यूज़ करेंगे। तो पहले स्टेप है आलू को प्रिपेयर करना। तो मैं यहाँ पे कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे गरम की हूँ। जो प्याज वाला तेल था ना उसको आधा डाली हूँ और जो अदरक लहसुन का जूस हम लिए थे 300 सौ एम एल पानी में, तो उसको आधा यहाँ पे डाली और फिर आलू डाल दूँगी। आप देख पा रहे होंगे आलू का साइज़ छोटा नहीं है, थोड़ा मीडियम और बड़े हैं। तो इस तरह से आलू डाल दूँगी। फिर उसमें जो लाल मिर्च था उसका आधा डाल दूँगी, नमक डाल दूँगी टेस्ट के हिसाब से। अब आप तीखा थोड़ा डाल करना चाहते हैं तो आपका मर्ज़ी। और दो तीन ड्रॉप रेड फ़ूड कलर को पानी में मिला के एक चम्मच यहाँ पे डाली हूँ। ये ऑप्शनल है, पर शादियों में या फिर बावर्ची लोग इस तरह से बनाते हैं, इसलिए मैंने ये बताया है। ना डालना चाहें तो बिल्कुल ना डालें। तो बस सब एक उबाल आने का इंतज़ार करें और उसमें जो गरम मसाला हम लिए थे ना चार टेबलस्पून, एक टेबलस्पून इसमें उसमें से इस स्टेज में डालेंगे। उसको भी पार्ट करके एक एक पार्ट में हम यूज़ करेंगे। तो बस मिला ले गरम मसाला डाल के। अब जब एक उबाल अच्छे से आ जाए तो फाइनली इसमें हम थोड़ा सा फ्राइड प्याज डालेंगे। जितना प्याज हम लिए थे उसका वन फोर्थ पार्ट इस स्टेज पे डालेंगे और आधी छोटी चम्मच रोज़ वाटर डालेंगे और एक से दो बूंद केवड़ा वाटर। मतलब बेसिकली इस आलू को हम फ्लेवर कर रहे हैं, ये आलू में ही सारा स्मेल आ जाएगा। तो अब इसको ढक दें और मीडियम फ्लेम पे पकने दें 10 से 12 मिनट। और 10-12 मिनट बाद देखिए इसका पूरा कलर ही चेंज हो जाएगा। इसका जो हम जो सूप बना डाले थे ना रसा, ये पूरा गाढ़ा हो गया है। इसका बहुत अच्छा स्मेल आता है। और Kolkata Biryani का तो ख़ास बात आलू ही होता है। इतना फ्लेवरफुल रहता है कि लगता है कि Mutton के जगह बस आलू ही खाएं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो बस देखिए 80 परसेंट हम लोगों का आलू डन है, बहुत अच्छे से ये कुक हो गया है। अब इसको हम निकाल देंगे।
अच्छे से निकाल के रख देंगे एक प्लेट में। और ये जो रिमेनिंग है ना, ये जो बच गया, जो रसा बच गया, जो सूप बच गया, इसमें हम Mutton अभी डालेंगे। तो बस सब चीज़ आलू को मैं निकालती, देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब इसमें Mutton डालते हैं, थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस हम पहले से ही मैं बोली हूँ, तो इस तरह से डाल देंगे, सारे Mutton को एक साथ डाल देंगे। और इसमें फिर बाकी जो बचा हुआ सामान था, जितने Ingredients वो कुछ कुछ डालेंगे। तो पहले इसमें बचा हुआ अदरक लहसुन का जो जूस था ना, वो डालेंगे। और फिर इसमें जितना बचा हुआ आपका लाल मिर्च था आप वो डाल दीजिए, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, मैंने पहले ही बोला है। और जो प्याज काट के रखे थे लंबा लंबा वो डाल देंगे। और जो नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से, याद रखिए थोड़ा नमक पहले भी था बचा हुआ उस सूप में। और जो जितना बचा हुआ तेल था, प्याज वाला तेल, आधा हम आलू में डाले थे, आधा इस पर डाल देंगे। और फिर जो रेड फूड कलर का हम बनाए थे ना, तीन से चार ड्रॉप पानी में डाल के उसका रिमेनिंग यहाँ पे डाल देंगे। ना डालना चाहे तो बिल्कुल ना डालें, पर मैं यहाँ पे डाली हूँ। और यहाँ पे सौ एम एल पानी दे देंगे और, ताकि ये थोड़ा Mutton अपना पानी में रहे तो जल्दी से उसका जूस रिलीज़ हो। ढक के हाई फ्लेम पे बस तीन से चार मिनट पकाएंगे। देखिए तीन चार मिनट बाद Mutton ने भी अपना मॉइस्चर रिलीज़ करना शुरू कर दिया। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे बिरयानी मसाला और डाल देंगे। डाल के मिला के इसको ढक देंगे अगले बारह से पंद्रह मिनट तक। और बारह पंद्रह मिनट बाद देखिए Mutton ऑलमोस्ट आपको लग रहा होगा कि आधा से ज़्यादा हो गया है। इस स्टेज पे जो फ्राइड अनियंस था, एक चौथाई भाग डाले थे आलू में, एक चौथाई भाग यहाँ पे डाल देंगे, बाकी आधा बचा लेंगे। दही लिए थे, दही का एक चौथाई पार्ट यहाँ पे डाल देंगे। डाल के अच्छे से भी मिला देंगे। Mutton आधा से ज़्यादा हो गया है तो इस स्टेज के बाद हम दही डाल रहे हैं ताकि Mutton थोड़ा सा और सूखे और अच्छे से ये गल जाए। अब देख, आप देख पा रहे होंगे Mutton श्रिंक होना स्टार्ट हो गया है। तो बस फाइनली मिला दे। इसमें सब चीज़ें हम लोग स्मेल के लिए डाल चुके हैं, गरम मसाला सब चीज़ डाल चुके हैं। अब इसको ढक के और 10 मिनट पकने के लिए छोड़ दें, यानी तब तक जब तक आपका Mutton 80 भाग ना पक जाए। और देखिए टोटल मेरा 25 मिनट बाद इसका कलर ही चेंज हो गया है। और मैंने चावल को बोला था एक घंटा भिगाना है, तो जब तक मेरा ये बनेगा चावल आराम से बन जाएगा। तो बस ये बहुत अच्छा लग रहा है। इस स्टेज पे थोड़ा सा इसको आप देख लें ताकि आपको लगे कि Mutton हाँ 80 परसेंट पक गया है। 80 भाग पकना चाहिए, कच्चा रहेगा तो फिर बिरयानी दम के वक्त भी थोड़ा कच्चा रह सकता है। तो बस जब 80 परसेंट पक जाए Mutton तो इसको ऐसे निकाल ले। तो बाकी हमारा यखनी या शोरबा इस तरह से बचेगा। अब इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको टिप बताऊंगी जिसको हम मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं।
तो यखनी को छानना है, पर उससे पहले क्या करेंगे, ये जो मटन का ऊपर फैट देख रहे हैं ना आप, तरी जिसको बोलते हैं कोई कोई, तो इसको ना मैं निकाल के एक छोटे वाले कटोरे में फ्रीज़ कर देती हूँ मटन फैट। और इसको बहुत सारे डिशेस में आप यूज़ कर सकते हैं, मुगलाई डिशेस में हो, तड़का में डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। इसका बहुत सारे यूजेस है, मैं धीरे धीरे रेसिपीज़ में इसका यूज़ बताऊंगी। बस इस तरह से सारा नहीं ना निकाले, आधा ही निकाले, क्योंकि मटन का तो बिरयानी का फ्लेवर इसी में है। तो थोड़ा सा निकाल के इसको आप जहाँ आइस जमाते हैं वहाँ ट्रे में इसको फ्रीज कर सकते हैं। बाकी हम छान लेंगे, ये जो यखनी है इसको ऊपर अच्छे से छान लेंगे। देखिए ये इतना बारीक रहता है ना, हम लोग तो इसलिए अदरक लहसुन का यहाँ पे जूस भी डाले थे, तो सब छना जाएगा, बस थोड़ा सा पल्प लास्ट को रह जाएगा। आप देखिएगा, मैं आपको वो दिखाऊंगी। तो इस तरह से स्ट्रेन करने के बाद देखिए बस एक चम्मच भर बचा, बाकी बहुत अच्छे से स्ट्रेन हो गया है। और जो पीछे रहता है ना इसका, इसको बिल्कुल अच्छे से पोंछ लीजिएगा, इसमें सारा पल्प रहता है। तो हमारा बहुत फ्लेवरफुल यखनी रेडी है। अब ध्यान रखने वाला बात यहाँ पे ये है कि ये जो यखनी है हमको लगभग 250 ml या 240 ml चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए। अगर ज़्यादा है यखनी तो इसको सुखा लें और 250 ml बना लें। तो अभी मैं जो प्रोसेस बताऊंगी इसी स्टेप में आप करेंगे तो परफेक्ट बिरयानी बनेगा। तो हमारा यखनी बन गया, मटन हो रेडी है। तो अब हम चावल उबालेंगे। तो चावल मेरा एक घंटे से मैरिनेट हो रहा है। जो सूखे मसाले हैं उसको मैंने कपड़ा में बांध लिया है। पानी लगभग मैं यहाँ पे ढाई लीटर ली हूँ, इसमें ये डाल दूँगी पोटली बना के। अब इसमें मैं देखिए नमक डाल दी, दो बड़े चम्मच डाली हूँ और एक दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाली हूँ। अब इसको मैं उबलने का वेट करूँगी। जब अच्छे से उबल जाएगा उसके हिसाब से मैं प्रोसेस बनाऊंगी। तो इसको ढक दूंगी। तो जब तक ये उबलेगा तब तक हम मटन का बेस बना देंगे दम करने के लिए, क्योंकि हमको गरम-गरम चावल इससे निकालना है और उस हांडी में डालना है। तो उसका मैं बेस बना रही हूँ। मैं एक डीप बिरयानी पॉट ली हूँ, उसमें मैं पहले वो ग्रेवी डाल दी जो छना हुआ ग्रेवी था। ध्यान फिर से बोल रही हूँ, ध्यान रखिए, रखना पड़ेगा कि जो ग्रेवी है ये ढाई सौ, टू फोर्टी से टू फिफ्टी एम एल हो। जितना मेरा मटन है उसके हिसाब से मैं आपको ये मेज़रमेंट दे रही हूँ। ज़्यादा रहेगा तो नीचे गीला रह जाएगा पकने के बाद। तो एक बार वो डाल दें, फिर मटन का पीसेस सब सब स्प्रेड कर लेंगे और उसके ऊपर आलू अच्छे से रख देंगे। और फिर जो हम आलू बुखारा लिए थे ना, जिसको ड्राइड प्लम बोलते हैं, वो चारों तरफ ऐसे बिखरा देंगे। कितना सुंदर लग रहा है देखिए। अब यहाँ पे जो बिरयानी मसाला था ना बचा हुआ, वो सारा डाल देंगे और प्याज यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे, थोड़ा बचा लेंगे। दही और दूध दोनों थोड़ा थोड़ा डालेंगे और थोड़ा सा बचा लेंगे। लेमन जूस आधा डालेंगे, एक बड़ा चम्मच रोज़ वाटर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे केवड़ा जल डालेंगे, दो से तीन ड्रॉप मीठा अत्तर डालेंगे। उसके बाद खोआ को ऐसे हम बिखरा के डाल देंगे। तो हमारा बेस रेडी हो गया, तब तक चावल उबल गया। तो ये जो प्रोसेस है ना, इसी तरह से आप करेंगे तो परफेक्ट बनेगा। तो जो भीगे हुए चावल थे मैं डाल दी। अब इसको एक उबाल आने का वेट करूँगी। आने के बाद पाँच से छः मिनट लगेगा मुझे इसको पकाने में। अस्सी परसेंट चावल पकना चाहिए, कसर बचना चाहिए, पूरा नहीं पकाना है। जब इस तरह से उबाल आ जाए और आपको 80 परसेंट चावल आपका पक जाए तो ऊपर का आधा निकाल के हम इसमें डालेंगे, बाकी आधा उसमें रखेंगे। और हम तुरंत तुरंत जल्दी जल्दी ये स्टेप करना पड़ेगा। आधा चावल डाल दिए तो प्याज डाल देंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा बचा लेंगे। और इस स्टेज पे दूध जितना बचा था वो सब डाल देंगे और जितना दही था वो सब यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे, सब डाल देंगे दूध और दही। और यहाँ पे मैं खुशबू के लिए आधी छोटी चम्मच यहाँ पे गुलाब जल डालूंगी और यहाँ पे मैं खोआ डाल दूँगी। तो बस, और जितना जो लेमन जूस था ना वो थोड़ा सा लास्ट को इसके ऊपर डाल दूंगी, तो कंप्लीट हो गया। और फाइनली जितना चावल बचा होगा वो जो डीप वेसल में सारा इसमें डाल दूंगी। और लास्टली जितना प्याज बचा होगा सब अरेंज कर दीजिएगा, उसके ऊपर इवनली स्प्रेड कर दीजिएगा। और जो भी Ingredients आपके पास बच गया हो, थोड़ा सा अगर केवड़ा जल बचा हो, रोज़ वाटर बचा हो, वो सब यहाँ पे डाल दीजिएगा। और फाइनली हम इस पर जो केसर वाला दूध थे वो डाल देंगे और लेमन जूस जो बचा है वो डाल देंगे। अब तीन बड़े चम्मच यहाँ पे देसी घी उसके ऊपर डाल दूँगी। तो बेसिकली फाइनल लेयर के ऊपर के सैफरन मिल्क रहा, प्याज रहा, एरोमेटिक्स रहा, गुलाब जल और केवड़ा जल और घी। तो बस सब चीज़ों को घी अच्छे से कंबाइन कर लेगा, राउंड अप कर लेगा। तो जैसे जैसे मैंने बताया है, पहले हम पानी चढ़ा दिए, जब तक पानी उबला हम बेस बना दिए, फिर जब तक बेस बन गया, एक Rice हमारा हो गया तो हम लोग फर्स्ट लेयर बना दिए, फिर दूसरा लेयर किए। तो ये जो प्रोसेस है ना, ये एक पर्टिकुलर प्रोसेस है और इससे काम बहुत आसान होता है। अब मैं नॉर्मल आटा गूंद ली हूँ, जैसे रोटी का आटा गुनाता है, और उसके ऊपर इस तरह से लेयर बना दी हूँ चारों तरफ और ऊपर एक ढक्कन रख दी हूँ ताकि वो अच्छे से सील हो जाए। और ये सील करने का ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। सब साइड से ऐसे उंगलियों से अच्छे से दबाते जाए ताकि ज़रा भी स्टीम बाहर ना निकले इनिशियली। तो बस बहुत अच्छे से मेरा ये सील हो गया। देखिए ये पॉट, आप चाहें तो एल्यूमिनियम फॉइल भी कर सकते हैं, पर ये ओरिजिनल मेथड है। अब छः मिनट के लिए इसको हम हाई फ्लेम पे डायरेक्ट हीट पे कुक करेंगे और छः मिनट बाद इसको आंच से हटा के एक तवा रखूँगी और फिर उसके ऊपर उसको रख दूँगी और उसके बाद फ्लेम लो कर दूँगी, यानी लो फ्लेम पे फिर कुक होगा ये अगले 20 से 25 मिनट। और उसके बाद हम ढक्कन इसको खोलेंगे। अब देखिए इसका टेस्ट ये है कि हम एक चम्मच डालेंगे तो ये पूरा साफ आना चाहिए। तो अगर ऐसा है तो आपका बिरयानी पूरा परफेक्ट। और मान लीजिए गीला निकलता है तो इसको हाई आंच पे थोड़ा सा खुला में पका लें ताकि वो ड्राई आउट हो जाए। और पर मेरा वाला बिरयानी एकदम परफेक्ट बना है। तो अब मैं इसको आपको दिखाती हूँ।
अंदर कैसा है, Mutton ठीक से गला है कि नहीं। साइड से हमेशा बिरयानी निकाले ताकि चावल का जो मसाला Rice है, प्लेन Rice है, सेफ्रॉन Rice है, ये तीन लेयर प्रोमिनेंट दिखना चाहिए, तभी मज़ा आता है कोलकाता दम बिरयानी का। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, आलू का कलर बहुत सुंदर निकला है और एक Mutton पीस, ये एक्चुअली इतना गर्म है ना, मैं कोशिश कर रही हूँ आपको धीरे से दिखाने के लिए, स्टीम इतना आ रहा है। और देखिए चम्मच से थोड़ा सा प्रेशर देते ही एकदम दो टुकड़ा हो गया। परफेक्टली कुक्ड Mutton Biryani बना है और कलर तो आप देख ही पा रहे होंगे कितना प्यारा आया है। और चावल इतने खिले खिले हैं कि इसको हाथों से भी आप मूव कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए थोड़े से येलो है, केसर वाले चावल है, थोड़े से वाइट है और एकदम परफेक्टली खिला है। और देखिए एकदम सिंगल सिंगल चावल है, ज़रा भी चिपका हुआ नहीं है, लाइट फ्लफ़ी और फ्लेवरफुल। तो ये होता है कोलकाता स्टाइल Mutton Dum Biryani. बहुत सारा टिप्स एंड ट्रिक्स और बहुत सारा प्रोसीजर स्टेप वाइज मैं बताई हूँ और मैं इसको सर्व करती हूँ। और सर्व करने का तरीका होता है थोड़े से मिक्स मसाला Rice, एक Mutton या दो Mutton, एक आलू और एक उबला अंडा। ये होता है कंप्लीट Mutton Biryani का कोलकाता स्टाइल Mutton Dum Biryani का प्रेजेंटेशन। साथ में थोड़ा सा सलाद ले लीजिए या रायता ले लीजिए। बहुत अच्छा बना था। और जैसे मैंने बोला ये शादियों वाला, होटल वाला रेसिपी है, रोज़ घरों में बनने वाला बिरयानी का रेसिपी भी मैं कभी अपलोड करूँगी। तो आशा करती हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.